हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। आज हम आप लोगों को class 10th की हिंदी की बुक कृतिका के अध्याय 2 George Pancham Ki Naak का सारांश पढ़ाने वाला हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। तो George Pancham Ki Naak पाठ में सारा व्यंग नाक शब्द पर केंद्रित करते हुए लेखक ने अंग्रेजी हुकूमत से आज़ादी मिलने के बाद भी सत्ता से जुड़े विभिन्न प्रकार के लोगों के विभिन्न प्रकार के लोगों के मानसिकता और विदेशी आक्रमण पर गहरी चोट की है। यह बात उस समय की है जब इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय अपने पति के साथ हिंदुस्तान पधारने वाली थी। देश के सारे अखबारों में इस शाही दौरे के खबरों से भरा था। इस दौरे के लिए छोटी से छोटी बात पर भी सबकी निगाहें टिकी हुई थी। रानी का दर्जी परेशान था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे पर रानी कब क्या पहनेंगी। उनका सेक्रेटरी और जासूस भी उनसे पहले ही दौरा करने वाले थे। फोटोग्राफरों की फौज तैयार हो रही थी। रानी की जन्मपत्री और प्रिंस फिलिप के कारनामों के अतिरिक्त अखबारों में अनेक नौकरों, बावर्चियों, खान सामों, अंगरक्षकों और कुत्तों की और कुत्तों की तस्वीरें छापी गई थी। दिल्ली में शाही सवारी के आगमन से धूम मची हुई थी। वहाँ की सदा धूल मिट्टी से भरी रहने वाली सड़कें साफ हो गई, इमारतों को सजाया गया, संवारा गया। एक बहुत बड़ी मुश्किल सामने आ गई थी। नई दिल्ली में George Pancham की George Pancham की मूर्ति की नाक नहीं थी। George Pancham Ki Naak के लिए किसी वक्त आंदोलन हुए थे। राजनीतिक पार्टियों ने प्रस्ताव पास किए थे। अखबारों के पन्ने रंग गए थे। बहस इस बात पर थी कि जॉर्ज कि George Pancham की नाक रहने दी जाए या हटा दी जाए। इसके लिए हथियारबंद पहरेदार तैनात कर दिए गए थे। पर इंडिया गेट के सामने वाली George Pancham की मूर्ति की नाक अचानक गायब हो गई थी। अब महारानी देश में आ रही थी और मूर्ति की नाक न हो तो परेशानी तो होनी ही थी। देश की भलाई चाहने वालों की एक मीटिंग बुलाई गई, जिसमें सभी इस बात से सहमत थे कि मूर्ति की नाक तो होनी ही चाहिए। यदि वह नाक न लगाई गई तो देश की नाक भी नहीं बचेगी। उच्च स्तर पर सलाह मशवरे से तय किया गया कि किसी मूर्तिकार से मूर्ति की नाक लगवा दी जाए। मूर्तिकार ने कहा कि नाक तो लग जाएगी, पर उसे पता होना चाहिए कि उसे पता होना चाहिए कि वह मूर्ति कहाँ बनी थी, कब बनी थी और इसके लिए पत्थर कहाँ से लाया गया था। पुरातत्व विभाग की फाइलों से भी कुछ पता नहीं चला। मूर्तिकार ने सुझाव दिया कि वह देश के हर पहाड़ हर पहाड़ पर जाएगा और वैसा ही पत्थर ढूंढ कर लाएगा जैसा मूर्ति में लगा था। मूर्तिकार हिंदुस्तान के सभी पहाड़ी प्रदेशों और पत्थरों की खानों पत्थरों की खानों पर निकल गया, परंतु उसे वैसा पत्थर नहीं मिला। उसने पत्थर को विदेशी बता दिया। मूर्तिकार ने सुझाव दिया कि देश में नेताओं की अनेक अनेक मूर्तियाँ लगी हैं, यदि उनमें से किसी एक की नाक लाट की मूर्ति पर लगा दी जाए तो ठीक रहेगा। सभापति ने सभा में उपस्थित सभी लोगों की सहमत से ऐसा करने की आज्ञा दे दी। George Pancham Ki Naak का माप उसके पास था। वह दिल्ली से मुंबई, गुजरात, बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश से होकर मद्रास, मैसूर, केरल आदि सभी प्रदेशों का दौरा करता हुआ पंजाब पहुँचा। उसने गोखले, तिलक, शिवाजी, गांधी जी, सरदार पटेल आदि महान पुरुषों की लाटों को लाटों को देखा, परखा, पूरे हिंदुस्तान की परिक्रमा कराया, पर उसे George Pancham Ki Naak का माप, नाक, पंचम की नाक का सही माप कहीं नहीं मिला, क्योंकि George Pancham Ki Naak से सब बड़ी निकली। मूर्तिकार ने अपनी नई योजना पेश करते हुए कहा कि देश की 40 करोड़ जनता में से किसी की किसी की जिंदा नाक काटकर मूर्ति पर लगा देनी चाहिए। पर यह सुनकर सभापति परेशान हुआ, पर मूर्तिकार को इसकी इजाज़त दे दी गई। अखबारों में केवल अखबारों में केवल इतना छपा कि नाक का मसला हल हो गया और इंडिया गेट के पास वाली George Pancham की लाट के नाक लगा रहे इंडिया गेट के पास वाली George Pancham की लाट मतलब मूर्ति के नाक लग रही है। नाक लगने से पहले फिट हथियारबंद पहरेदारों की तैनाती हुई। मूर्ति के आसपास का तालाब सुखाकर साफ किया गया। उसकी उसकी खाब निकाली गई और ताज़ा पानी डाला गया ताकि लगाई जाने वाली ज़िंदा नाक सूख न जाए। थोड़े दिनों बाद अखबार में छप गया कि George Pancham को ज़िंदा, George Pancham को ज़िंदा नाक लगाई गई है, जो बिल्कुल पत्थर की नहीं लगती। उस दिन अखबारों में किसी प्रकार के उद्घाटन या सार्वजनिक सभा की खबर नहीं छपी थी। किसी का ताज़ा चित्र नहीं छपा। सभी अखबार खाली थे, क्योंकि यह बहुत अपमान का बात था कि किसी ज़िंदा व्यक्ति का नाक मूर्ति पर लगा दिया गया था। वो भी ऐसा विदेशी महिला के लिए, वो भी ऐसी विदेशी महिला के लिए जिसके पूर्वज हमारे भारत पर इतने सालों तक शासन कर चुके थे। ऐसा घटिया काम करके भारतीय नेताओं ने भारत की नाक कटा दी थी, यानी इज़्ज़त मिट्टी में मिला दी थी। तो ये है तो यही है इस पाठ का सारांश। तो आप लोगों को पाठ समझ में आया होगा तो आप लोग वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। शुक्रिया, धन्यवाद।